हेलो दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं? I hope कि आप लोग काफ़ी अच्छे होंगे। सो दोस्तों इस वक्त हमें दोस्तों बरहज में और आज के इस नए वीडियो में हम दिखाने वाले हैं दोस्तों शहीद pandit ramprasad bismil की समाधि स्थली। वैसे तो उनकी मृत्यु दोस्तों गोरखपुर में हुई थी, गोरखपुर के जेल में हुआ था उनकी, और दोस्तों यहाँ पे उनकी समाधि है बरहज में। तो आइए आपको दिखाते हैं दोस्तों बरहज आश्रम वाला रोड पे इनकी समाधि है। तो चलिए आपको दिखाते हैं, पूरी जानकारी देते हैं अंदर चल करके। तो दोस्तों आप लोग वीडियो प्लस तक बने रहिएगा। तो चलिए आपको दोस्तों देख सकते हैं मैं फाइनली आ चुका हूँ और ये है आश्रम सामने, और देख सकते दोस्तों देख सकते हैं ये है श्री अनंत पीठ और इसी के अंदर जो है कि pandit ramprasad bismil जी की समाधि है। तो चलिए आपको दिखाते हैं। और सामने है दोस्तों बाबा राघव दास स्नातकोत्तर महाविद्यालय और यहाँ पे एक बहुत ही पुराना कुआं है। तो चलिए आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं। तो दोस्तों जैसे ही आप लोग एंट्री करेंगे तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे एक मंदिर है और अभय दत्त राघव मंदिर है और ये है दोस्तों। तो जैसे ही आप लोग एंट्री करेंगे यहाँ पे pandit ramprasad bismil जी की समाधि है, आपको अभी हम दिखाएंगे और उनके बारे में जानकारी भी देंगे। बाकी यहाँ पे मेरे पीछे देख सकते हैं ये है मंदिर। तो चलिए आपको मंदिर पहले दर्शन कराते हैं, उसके बाद से फिर आपको पंडित बिस्मिल जी के बारे में जानकारी देंगे, उनके कुछ उनके बारे में जीवन के बारे में जानेंगे। दोस्तों देख सकते हैं यह है मंदिर और मंदिर के आसपास का सीन देख सकते हैं आप लोग। मंदिर तो बंद है अभी। तो दोस्तों मंदिर तो अभी बंद है इसलिए दर्शन नहीं करा सकते हैं। बाकी चलिए आपको यहाँ आसपास का जो भी सीन है वो दिखा देते हैं आपको। तो दोस्तों मंदिर लगभग शाम के चार या पाँच बजे खुलता है। तो दोस्तों देख सकते हैं आप लोग अभी दोपहर के दो बज रहे हैं। बाकी आसपास का सीन देख सकते हैं, यहाँ पे पानी पीने के लिए एक नल है और ये है मंदिर का आसपास का सीन। तो दोस्तों यही है pandit ramprasad bismil जी की समाधि जो सामने देख रहे हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों इनकी एक मूर्ति है। आइए जानते हैं pandit ramprasad bismil जी के बारे में। तो सर कैसे हैं आप?
मैं विनय मिश्र।
जी।
ये स्थान जो आप देख रहे हैं ये योगीराज अनंत महाप्रभु द्वारा स्थापित एक मंदिर है जिसके अंदर तमाम सारी शिक्षण संस्थाएं हैं।
जी।
बाबा राघवदास यो, योगीराज अनंत महाप्रभु के उत्तराधिकारी मतलब गद्दी के मालिक थे बाबा राघवदास।
जी बाबा राघवदास।
और देश की आज़ादी में बाबा राघवदास की एक अहम भूमिका रही है।
जी।
बाबा राघवदास देश की आज़ादी के लिए नौ बार जेल गए
अच्छा, नौ बार जेल गए थे
जी। और बाबा राघवदास से क्रांतिकारियों के गहरे लगाव थे। इस आश्रम में पंडित राम प्रसाद बिस्मिल, भगत सिंह, अशफाकुल्ला खां, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, लाला लाजपत राय, ऐसे जितने भी क्रांतिकारी थे देश की आज़ादी के जो दीवाने थे वो देश की आज़ादी के सारे दीवाने बाबा राघवदास के साथ यहाँ बराबर आते जाते रहते थे बरहज में।
जी, बरहज में।
और देश की आज़ादी का जो बिगुल था फूकने फूकना, उसमें बाबा राघवदास भी अपनी भूमिका निरंतर निभाते थे और क्रांतिकारियों को सहयोग देते थे आर्थिक रूप से और भी सहयोग जो था।
जी, हम्म बढ़ बढ़ चढ़ के जी।
और इसीलिए बाबा राघवदास को पूर्वांचल का गांधी कहा जाता है जी।
अच्छा, पूर्वांचल का कहाँ थे?
बाबा राघवदास को जब ये पता चला कि पंडित राम प्रसाद बिस्मिल की फांसी उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को दी जाएगी, तो उससे एक दिन पहले बाबा राघवदास पंडित राम प्रसाद से मिलने गोरखपुर जेल गए। और राम प्रसाद बिस्मिल ने जब बाबा जी को देखा तो बा बिस्मिल की आंखों में आंसू आ गए। भगवान पूछा उन्होंने कि बाबा राघवदास ने कि क्यों बिस्मिल, तुम तो एक बहादुर हो, देश की आज़ादी के लिए लड़ रहे थे, तुम्हारी आंखों में ये आंसू कैसे हो गया? उन्होंने कहा बाबा ये आंसू इसके लिए नहीं है कि मुझे कोई मोह है, कोई माया है, कोई बंधन है, बस मुझे इसलिए है कि जिस भारत माता को मैं गुलामी की बेड़ियों से मुक्त कराना चाहता था, शायद अपने जीते जी नहीं करा पाया, लेकिन इतना ज़रूर विश्वास रखता हूँ कि देश अपना आज़ाद होगा और यहाँ से गुल, गुलाम अंग्रेज़ भागेंगे। एक निवेदन करूँगा, बिस्मिल ने कहा कि एक निवेदन करूँगा कि मेरे मरने के बाद मेरा पार्थिव शरीर इस अंग्रेजी हुकूमत की भय से कोई लेना नहीं चाहेगा, इसलिए बाबा जी आप मेरा अंतिम संस्कार कीजिएगा। यह बात बाबा जी के हृदय में गहराई से बैठ गई। और फांसी से एक दिन पहले बिस्मिल ने कहा था कि आत्मा हमेशा अमर रहती है, आत्मा कभी मरती नहीं। और उसके बाद बाबा जी के जो उपदेश थे बिस्मिल के साथ, उसको उसने अक्षरशः ग्रहण किया। फांसी के बाद बाबा राघवदास जी ने पंडित राम प्रसाद बिस्मिल के पार्थिव शरीर को लिया और हजारों की संख्या के बीच उन्होंने गोरखपुर में राप्ती के तट पर उनका अंतिम संस्कार करके और उनका भस्मावशेष अपनी झोली में रख करके और ला करके इस क्या नाम है आश्रम में उन्होंने स्थापित किया, जिसको लेकर के यह आश्रम अंग्रेज़ों के निशाने पर आया और एक बार नहीं कई बार यहाँ अंग्रेज़ों ने तोड़फोड़ की। बहुत सारे इस आश्रम में उद्योग चलते थे जिसको उन्होंने तहस नहस कर दिया और बिस्मिल जी की इस समाधि को ढूंढते रहे। लेकिन बाबा राघवदास जी ने इस मंदिर परिसर में ही पीछे एक पेड़ था, वहाँ एक फर्जी समाधि भी बनाई थी। अंग्रेज आते थे और उस फर्जी समाधि को देखते थे, उस पर जूते से मारते थे, उस उसके साथ दुर्व्यवहार करते थे और फिर खोजबीन करके चले जाते थे। कुल मिला के ये था कि क्रांतिकारियों का इस आश्रम से गहरा लगाव था। क्रांतिकारी यहाँ आते थे, रहते थे, छुपते थे और बाबा जी उनकी मदद करते थे। chauri chaura जो कांड हुआ, ट्रेन डकैती, उसमें बाबा जी ने एक सौ आठ लोगों में जो है को उन्होंने मुकदमे में पैरवी करके मुक्त कराया था। शेष जो बचे थे उन लोगों की फांसी हुई, जो बिल्कुल इतिहास के पन्नों में चर्चित है।
ये कब फांसी हुआ था पंडित राम?
उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को बाबा जी बिस्मिल जी की फांसी गोरखपुर में हुई थी।
यहाँ आप सुने हैं कि बहुत सारे नेता लोग आ चुके हैं यहाँ पे इनके।
यहाँ आने वालों में श्रीमती इंदिरा गांधी, चंद्रशेखर सिंह, अटल बिहारी वाजपेयी, जो राष्ट्रीय स्तर के क्षितिज पर बहुत बड़े बड़े नेता हुए, वो सब लोग इस आश्रम पर आ चुके हैं।
जी। जी। जी जी।
और प्रदेश स्तरीय नेता और मंत्री तो तमाम आते और जाते रहते हैं। इन लोगों की क्या चर्चा की जाए। आज वर्तमान में जो पीठाधीश्वर, गोरक्ष पीठ के पीठाधीश्वर हैं, वो भी जो है इस अनंत पीठ में आए हुए हैं।
जी।
और आज तो पूछना क्या है, आज तो वो उत्तर प्रदेश के मुखिया हैं।
जी।
ऐसे संत से लेकर राजनेता से लेकर क्रांतिकारियों से लेकर समाज सेवियों से लेकर हर तरह के लोग यहाँ आते जाते रहते हैं।
सब।
इसमें कहीं भी तनिक संदेह नहीं है।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
धन्यवाद आपको भी।